और तरह तरह के अनर्गल आरोप लगाएं, सीर पैर बिने की बाते की, क्यों? क्योंकि मनिपूर का विशय किनारे हो जाएं। भारती जनता पार्टी के जनप्रतिनीद्यों ने जनता के बीच जाकर के सच्चाई और उसको बहुत बारीकी से, सच्चाई के हर पहलों से तैयार होकर के लोगों के पास जाना ही जाना है। साथियों, आप सभी भारत के लोगतंत्र की एक बड़ी मजबूत इकाई, एक मजबूत कड़ी उसका नेत्रुत्व कर रहे हैं। जीला परिशत का अध्यक्ष राज के कैबिनेट मिनिस्टर से भी ज़्यादा ताकत रखता है। राज के कैबिनेट मिनिस्टर से भी ज़्यादा काम कर सकता है। भाजपा के कारकरता के तौर पर भी आप अपने जीले में राज में पार्टी की निव मजबूत करने में भी अपने काम के जरिये अपने व्यावार के जरिये पद पर रहते हुए भी गमन्द के मिना काम करते हुए आज आप लोगों का दिल जीत रहे हैं और इसके लिए बार बार लोग भाजपा पर विश्वाद जता रहा है साथियों इसके लिए हमारे दाएं बाएं जो हमारे कारकरता खड़े हैं हमारे आगे पीछे हमारा जो नित्रत्व खड़ा है उन सभी कारकरताओं का पसिना भी निरंतर भाँ है इतना ही नहीं जरुत पढ़ने पर भारतिय जनता पार्टी के कारकरताओं ने ये भारत मा की इस पवित्र धर्ती को अपने खून से सीचा है कई बार संगर्ष किये हैं और मैं पसिन मंगाल के मेरे साथियों को विशेश पूर्ट तोर पर आज के परिद्रश में जिस प्रकार से पसिन मंगाल के कारकरता मा भारति के लिए पसिन मंगाल के उजवर्ष भविश के लिए पस्चिम मंगाल के गरीब भाई बहनों के लिए जिस प्रकार से संगहर्च कर रहे हैं एक प्रकार से साधना कर रहे हैं अपने आपको तिल तिल ज़ला करके यह हमारे कायर करता पस्चिम मंगाल का उस पुराने वैभव को वापिस लाने के लिए काम कर रहे हैं अब ये भी वहाँ पंचायत के चुनाव हुए इस चुनावों में टीमसी ने कैसा खुनी खेल खेला ये भी देश ने देखा है पहले चुनाव में इनका तरीका क्या है पहले तो चुनाव की तैयारी के लिए समय मत दो बहुत ही जल्दी जल्दी फॉम भरने की तारिक गोशित कर दो फिर कोई भी विरोधी दल का कोई भी बीजेपी का व्यक्ति पर चाहीं न भर सके इसके लिए जो कुछ भी कर सकते हैं करो और अगर मानों उसने चातुरी प्रवाग फार्म भरने के लिए जगा पर पहुंच भी गया तो फिर चुनाव लड़ने में अड़ंगे डालना उनको गर-गर जाने नहीं देना प्रचार करने नहीं देना धमकिया देना और सिर्फ भाजपा के कारकरताओं को धमकाना ऐसा नहीं वोटरों को भी भेवित कर देना और बीजेपी की जो समर्थक रिष्टेदार है उनको भी जीना मुश्किल कर देना घर से निंकलने नहीं देना और जब वोटी होती है तो उस वोटी में थप्पे बाज़ी करना ये टोला बाज़ोर के लिए फोच थप्पे बाज़ी फोच बन जाती है सारे गुंडों को कॉंट्रेक्ट दिया जाता है कितने पोलिंग भूट को कौन कैप्टर करेगा मत पेटियों उठा करके भांगना और फिर जब काउंटिंग होता है तो एक एक वोट पर अड़ंगे डालना भय कावाताण बनाना काउंटिंग मैंसे बीजेपी के कारकरताओं को उठाक उठाकर करके बार ले जाना बैटने नहीं देना इतने जुल्ब के बाद भी ये पस्चिम बंगाल की जनता है उसका प्यार है कि वो बीजेपी के कारकरताओं का आश्रेवाद देते रहे हैं और बीजेपी के प्रत्यासी जीतते जा रहे हैं और जब जीत जाते हैं तो उनको जुलुस नहीं निकाल देना कोई जुलुस निकालने की कोशिच कर तो हमले बोल देना जान लेवा हमले करना पस्चिम मंगाल में टीमसी की राजनीती का यही तरीका है